स्वागत करता हूं इस MS Office की वीडियो टिक्टोरियल में जहां आप सीख रहा है MS Outlook और दोस्तों हमने प्रिवेस वीडियो में हमने Outlook की जो बेसिक फीचर थी जो आपलूक फीचर थी उसको हमने कवर किये थे अब बात करतें Outlook की VVA की कि Outlook में आप VVA कैसे आप यूज करोगे तो Outlook में VVA यूज करने लिए सबसे पहले आप स्टार्टिंग में करना जा रहे हैं सबसे पहले आप फाइल में जाएं और इसके हम टॉस सेंटर टॉस सेंटर सेंटिंग में जाएं इसको अनेवल और सबसे पहले करें उसकर ओकी किजिए अब उसके बाद टेक्शल ऑप्यक्शन में कस्टमाइज लीवन पे जाएं और यहां डेवलपर टैप को क्लिउक करें जैसे कि Amis Excel में आपने डेवलपर टैप दिखा था, सिर्प ऐसा है डेवलपर टैप आपको आउटवुक में आएगा, फिर वह पर्स आउटवुक में जाए और आउटवुक जाने के बाद विज्वल बिसिक दी क्लिक करें, या फिर आप अपने सिस्टम का और प्लस 11 को प्रेज करें, अब देखे इसमें प्रजेक्ट आ रहा है, इसमें आपको आउटवुक आ रहा है इसमें out of office session है जिसमें हमारे यह हैं अप्लिकेशन और इसके जो events होते हैं कि आइटम से इन आइटम रिशीव और सारे चीज आप यहाँ दे सकते हैं आइटम लोड न्यूमेल, न्यूमेल, स्क्यूर, रिमाइंडर, स्टार्ट अप इसमें आप अपने comments डाल सकते हैं इसको event का दे सकते हैं यहां फिर आप जो है यहां इंसर्ट में जाएं और नया modules बना सकते हैं इसके मैं यहाँ एक सिंपल देता हूँ, subject, st, bracket, open, close इसमें अपने माइक्रों इसे एक्सेलर माइक्रों आते थे हैं, mhg, box, और यहां देते हैं अब इसको run कैसे करेंगा, run आपका outlook में माइक्रों में जाके माइक्रों यहां पर आवर माइक्रों को run कर सकते हैं यहां से अगले माइक्रों को run कर सकते हैं तो आप इसी तरह हमारे tutorial पर बने रहें हमारे outlook शानल को subscribe करें ताकि आगे वाले आने वाले जो हमारे outlook के वीडियो जाए वो आपको मिलता रहे है क्योंकि एक्सल पर तो बहुत सारे वीडियो जो आप मिल जाएंगे आउटूट में लेकिन आपको Outlook के वीडियो वीडियो कर दम लेंगे तो हमारे वीडियो को लाइक किजिए सबक्राइब किए और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे वीडियो आपको मिलता रहे थाक्ष मतल जाए जाए मृट लंकाँ तो इस बीडियो नि में आपको